आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Maha Adhyayan पर। वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आज हम करने जा रहे हैं WorksheetNo06 Class 7 और सब्जेक्ट है हमारा इंग्लिश। और आज हमारी डेट है 12 OCTOBER 2020। इस वर्कशीट को शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि आप अपने, आपके पास एक बुक होगी, अपनी इंग्लिश की बुक, उसमें आप अपना चैप्टर 1 जो है द थ्री क्वेश्चंस, जो फर्स्ट चैप्टर है उसको प्लीज़ ओपन कर लें। और उसके अंदर जो पेज नंबर 8 है, 8 से लेके 12 तक आपको उसके अंदर से सारा आज जो हमारी वर्कशीट है पूरी वर्कशीट उसी उन्हीं पेजों में से है। तो प्लीज़ अपने जो बुक है उसको प्लीज़ ओपन कर लें और पेज नंबर 8 ओपन कर लें। द थ्री क्वेश्चंस चैप्टर है उसका पेज नंबर 8। उम्मीद करता हूँ आप सबने बुक अपनी ओपन कर ली होगी। शुरू करते हैं। हमें जो हमारी बुक है उसके पेज नंबर 8 से लेकर 12 के बीच में ये कोई, ये जो वर्ड्स, ये जो यहाँ पर दिए हुए हैं, ये, ये जो हमें यहाँ पर दिए हुए हैं, ये सब वर्ड्स वहाँ पर उसमें हैं। और हमें किया, हमें दिया क्या है, यहाँ पर लिखा है in the chapter the three questions we learn some new words, let take a look at them by going through the chapter once again. Find these words in the chapter, page number 8 to 12, and write their details in the space given. One example has been done for you. मैंने अभी आपको बताया कि आपके जो पेज नंबर 8 से लेकर 12 तक है सारे वर्ड्स जो हैं उस पेज में हैं और एक एग्जांपल आपको करके दिखाया हुआ है। अब हमें यहाँ एक वर्ड दिया हुआ है काउंसिल। अब काउंसिल का मतलब क्या होता है वो हमें यहाँ पर बताया हुआ है, उसका मीनिंग क्या होता है, उस किस सेंटेंस में उसे यूज़ किया हुआ है वो सेंटेंस भी यहाँ पर लिखा हुआ है। ये सेंटेंस आपके बुक के अंदर है। The king needed a council of wise man by his side, ये आपके बुक के अंदर है। हमें इसी तरीके से और सभी वर्ड्स का भी करना, और सभी वर्ड्स को भी करना है। जैसे इससे नेक्स्ट वर्ड देखेंगे वुड या वुड्स, अपने बुक में देखेंगे वहाँ पर है वुड या वुड्स वर्ड होगा। उसके बाद इसका मीनिंग होता है स्मॉल फॉरेस्ट, एक छोटा फॉरेस्ट। उसका सेंटेंस वहाँ पर आप देखेंगे, वहाँ पर सेंटेंस है the hermit lived in a wood which he never left. उसके बाद नेक्स्ट वर्ड पे आएंगे हम, अफेयर वर्ड है अफेयर्स। इसका मतलब होता है थिंग्स, मैटर्स या बिजनेस। इसका सेंटेंस हमारे बुक में है what affairs are the most important. इसी तरीके से अब हम नेक्स्ट वर्ड पे आएंगे फेंटेड। फेंटेड का मीनिंग होता है लॉस्ट कॉन्शियसनेस।
इसका सेंटेंस है हमारी बुक में, when he reach the king he fainted and fell to the ground. उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है सीज्ड। सीज्ड हमारे बुक में वर्ड है और इसका मीनिंग होता है टुक बाय फोर्स, जबरदस्ती करना। इसका सेंटेंस हमारे बुक में है, you put my brother to death and seized my property. Hermit, hermit का मतलब मैंने आपको बहुत पहले बताया भी था, आपको दोबारा बता देता हूँ। हर्मिट का मतलब होता है संत महात्मा जो होते हैं इनको हम हर्मिट कहते हैं। A person who lives alone and leads a simple life, वही संत महात्मा जो मैंने अभी आपको बताया। सेंटेंस हमारे बुक में है, the hermit lived in a wood which he never left. Faithful, faithful का मतलब होता है लॉयल एंड ट्रू। ये आपके बुक में होगा, आप देखें जरा। प्लीज़ अपने बुक को अच्छे से पढ़ें, इस चैप्टर को ठीक से पढ़ें। अभी तक जितनी भी हमने वर्कशीट करी है वो सभी इसी चैप्टर से की हैं। तो फेथफुल हम वर्ड को सर्च कर रहे थे, फेथफुल आपके बुक में है और इसका मीनिंग है लॉयल एंड ट्रू। इसका सेंटेंस हमारे बुक में है, I will serve you as your most faithful servant. उम्मीद करता हूँ आपको सारे के सारे जो वर्ड्स हैं आपको आपके बुक में मिल गए होंगे। ये जो जितने भी सेंटेंस है सब आपको आपके बुक्स में मिल गए होंगे। आगे बढ़ता हूँ इसी उम्मीद के साथ। अब हमें यहाँ पर लिस्ट ए और लिस्ट बी दी गई है। लिस्ट ए जो है वो वर्ड है और लिस्ट बी जो है वो मीनिंग्स है। अब हमें जैसे फर्स्ट वाला जो है फेंटेड है, इसका फेंटेड, ये फेंटेड, इसका हमें मीन यहाँ से मीनिंग ढूंढ के ढूंढ के बताना है। तो फेंटेड का मतलब होता है लॉस्ट कॉन्शियसनेस, तो हमें इस तरीके से इसको मैच कर देना है। इसके बाद सेकंड वर्ड है वाउंडेड। वाउंडेड का मतलब हुआ सीवियरली इंजर्ड। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है अवोक। अवोक का मतलब हुआ गॉट अप फ्रॉम स्लीप। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है फॉरगिव। फॉरगिव का मतलब हुआ पार्डन। फॉरगिव का मतलब होता है माफ़ कर देना, तो उसका उसको हम कहते हैं पार्डन। उसके बाद नेक्स्ट वर्ड है हमारा पिटी। पिटी का मतलब होता है दया भाव, किसी के लिए माफ़ी मतलब दया भाव आना, तो फील सॉरी फॉर। उसके बाद सिक्स हमारे पास है बेड्स। बेड्स का मतलब हो गया small patches of ground for plants. उसके बाद हमारे पास सेवन्थ जो वर्ड है वो है रिटर्न। रिटर्न का मतलब होता है वापस देना, मतलब गिव बैक।
उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो समझ में आ गई होगी। अगर किसी बच्चे को किसी भी प्रकार का कोई भी डाउट है वो प्लीज़ हमारे कमेंट सेक्शन में जाकर अपने डाउट को मेंशन कर सकता है। हम उनके डाउट को जितनी जल्दी हो सकेगा उसको सॉल्व ज़रूर करेंगे। अगर किसी बच्चे ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। हम इस चैनल पे आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस लेकर आते भी हैं और आने वाले टाइम में और भी बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस आपके लिए, बहुत यूज़फुल वीडियोस आपके लिए लेके आएंगे। और आप अपने ग्रुप्स में, आप अपने फ्रेंड्स में अपने हमारी वीडियोस को आगे फॉरवर्ड करें और सबसे कहें कि वो भी चैनल्स को सब्सक्राइब करें जिससे कि उनको ये यूज़फुल वीडियोस मिल सकें। Thank you for watching the video. Please अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, जिससे कि आपको हमारी जितनी भी नई वीडियोस होंगी उसकी सब नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सकेगा। Thank you for watching the video.